Hello everyone, welcome to being a best teacher YouTube channel. आज के इस लेक्चर में हम टॉपिक करेंगे meaning, need and importance of educational policy. सबसे पहले समझते हैं एजुकेशनल पॉलिसी का मीनिंग क्या होता है। देखिए, पॉलिसी टर्म का आप मीनिंग समझिए। पॉलिसी का मतलब होता है प्रिंसिपल्स या बेसिकली लॉज, ठीक है, कि वो जो चीज़ है वो किस तरीके से काम करेगी, उसके क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, राइट, उसका पूरा कच्चा चिट्ठा, ठीक है, वो पॉलिसी के अंदर आता है, राइट। जैसे कि एक कंपनी की पॉलिसीज़ होती हैं, यानी कि टर्म्स एंड कंडीशंस बेसिकली, कि वो कंपनी ऐसे काम करती है, ऐसे नहीं, ऐसे उसमें ये चीज़ें हैं, अगर कुछ ख़राब हो जाता है तो ऐसे आप ठीक करा सकते हैं, राइट। कुछ भी, मतलब उसमें सब कुछ उस कंपनी की बारे में लिखा रहता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से Education की बात करें तो एजुकेशन पॉलिसी मतलब एजुकेशन ओवरऑल किस तरीके से चलेगी, क्या उसके अंदर लॉज, पॉलिसीज, प्लानिंग, मतलब प्रिंसिपल्स हैं बेसिकली, वो यहाँ पे एजुकेशनल पॉलिसी के अंदर आते हैं। एग्जाम्पल से समझेंगे, ऐसे समझ नहीं आएगा। देखिए पॉलिसी आप देखिए, अभी हाल ही में नई शिक्षा नीति, that is new education policy जो आई है, एजुकेशन की पॉलिसी अभी जो लेटेस्ट है वो है 2020 की। उस एजुकेशन पॉलिसी में बेसिकली क्या है कि भाई हमारा एजुकेशन पैटर्न जो है स्कूल लेवल, कॉलेज लेवल का, वो किस तरीके से होना चाहिए, क्या यहाँ पे इंडिया के अंदर नेशनली लॉज हैं एजुकेशन के, राइट, वो यहाँ पे नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन में बताया हुआ है 2020 की। इससे पहले नई शिक्षा नीति की बात करें, एजुकेशनल पॉलिसी की बात करें तो देखिए नेशनल एजुकेशनल पॉलिसी इससे पहले आई थी 1986 में, जो कि रिव्यू 1992 में हुई थी। उससे पहले बात करें तो आई थी 1968 में, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर हम देखते हैं तो 68, 86 और उसके बाद 2020 में हमें ये देखने को मिलती है। बीच में इसका रिव्यू हमें जो 86 वाली थी उसका रिव्यू हमें 1992 में भी देखने को मिला था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये एजुकेशन पॉलिसी जो टाइम टू टाइम आती रहती है, ये यहाँ पे गवर्न करती है कि किस तरीके के लॉज एजुकेशन के अंदर रहेंगे, राइट। जैसे कि एक बच्चा जो है वो पाँच साल की स्कूलिंग करता है, ठीक है, तो वो यहाँ पे प्राइमरी एजुकेशन की होगी, राइट। अगर कोई बच्चा ट्वेल्थ पास कर लेता है तभी वो कॉलेज जा सकता है। ग्रेजुएशन तीन साल की होगी, दसवीं में बोर्ड नहीं होगा, केवल बारहवीं में होगा, ठीक है। एग्ज़ाम्स जो हैं वो चार एफ ए होंगे, फॉर्मेटिव असेसमेंट होंगे साल में, और दो समेटिव असेसमेंट होंगे। सी सी ई का पैटर्न लागू करना, कौन सा बच्चा जो है स्कूल में नर्सरी के एडमिशन के लिए जो है एलिजिबल है? जब वो चार साल का हो जाए, ठीक है, उससे कम का है तो वो क्लास में लाइक नर्सरी एडमिशन के लिए एलिजिबल नहीं है, राइट। तो ये सब चीज़ें, ये कुछ भी Education के अंदर छोटे से छोटी ये जो भी रूल है वो यहाँ पे गवर्न किया जाता है Education पॉलिसी में, राइट। Education के अंदर कैसी अचीवमेंट्स होंगे, क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, कैसे उनको अचीव किया जाए, कौन से चैप्टर्स पढ़ाने हैं, कौन से नहीं, क्या सिलेबस होगा, क्या टेक्स्ट बुक होंगी, सब कुछ एजुकेशनल पॉलिसी में होता है, राइट। सो यहाँ पे बेसिकली ये है laws that governs the education basically that are written in the policy of education, right. So आगे बात करते हैं अब इसकी Need क्यों है। देखिए Need यहाँ पे गाइडलाइंस की है। देखिए पहली शिक्षा नीति जब हमें 68 में देखने को मिली थी, इंडिपेंडेंट इंडिया में पहली बार हमें नई नेशनल Education पॉलिसी देखने को मिली 68 में। तो उससे पहले जनरली देखा गया कोठारी कमीशन उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ में आया था, 64-66 में, जिनके सुझाव पर ही 68 की नेशनल Education पॉलिसी आई थी। तो कोठारी कमीशन ने यहाँ पे ये देखा कि भाई पूरे देश में जो है Education एक सी नहीं हो रही है, कहीं पे कुछ हो रही है, कहीं पे कुछ, यानी कि समानता उसमें नहीं है, इक्वालिटी नहीं है। तो बहुत ज़रूरी था ये चीज़ करना। तो इसलिए जो है सबसे पहले नई शिक्षा नेशनल Education पॉलिसी 68 में देखने को हमें मिली। तो ये देखिए सबसे पहला Need है कि समान तौर पे पूरे जो हमारा देश है उसमें समान Education हो। ऐसा ना हो कहीं पे तीन साल की ग्रेजुएशन है, कहीं पे दो की हो, कहीं पे प्राइमरी शिक्षा चार साल की हो, कहीं पे पाँच की हो, कहीं पे दस की हो, ठीक है। तो उसका लाइक टेक्स्ट बुक की बात करें, लैंग्वेजेस की बात करें, तो एक समान चीज़ होनी, एक यहाँ पे हर जगह पे एक जैसी होनी नेशन वाइड, वो बहुत इम्पॉर्टेंट था। तो ये पहली Need है यहाँ पे एजुकेशनल पॉलिसी की, राइट। तो इसके अंदर यहाँ पे हम बात करें सिलेबस हो गया, टेक्स्ट बुक हो गई, करिकुलम हो गया, ओवरऑल सब कुछ करिकुलम के अंदर तो देखिए ऑलरेडी सब कुछ आ गया, तो सब कुछ जो है एक सा रहे नेशन वाइड, राइट। सेकेंडली हम बात करें तो देखिए कुछ गाइडलाइंस का होना स्टूडेंट्स के लिए, पेरेंट्स के लिए एंड स्पेशली टीचर्स के लिए बहुत ज़रूरी है। तो वो गाइडलाइंस भी यहाँ पे तैयार की जाती हैं एजुकेशनल पॉलिसी में। तीसरी चीज़ बात करें तो एग्जामिनेशन पैटर्न हो गया, एग्जामिनेशन पैटर्न भी एक सा होना चाहिए। ऐसा ना हो कि कहीं पे बच्चों को यूँ ही प्रमोट किया जा रहा है, कहीं पे प्रॉपर एग्ज़ाम हो रहे हैं, कहीं हो ही नहीं रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, एक उसका भी क्राइटेरिया हो। तो ऐसे ही सर्टेन क्राइटेरियाज डिफाइन किए जाते हैं Education पॉलिसी में, उनके लिए गाइडलाइंस बनाई जाती हैं।
मतलब एक पर्टिकुलर सिस्टम यहाँ पे Education का बनाने के लिए हमें Need है Education पॉलिसी की। और इसी तरह की बहुत सारी नीड्स हैं। That is why education policy हर एक देश जो है अपनी टाइम टू टाइम लागू करता रहता है, राइट। सो, अब आते हैं Need के बाद इम्पोर्टेंस पे। इम्पोर्टेंस की बात करें तो देखिए ऑप्टिमाइजेशन ऑफ कॉस्ट, यानी कि देखिए एक्सपेंडिचर हर चीज़ में देखना होता है, आपको अपना बजट देखना होता है, राइट। तो वो यहाँ पे इलाबोरेट किया जाता है Education पॉलिसीज़ में, और उसी को देखते हुए जो है हर साल हमारी जो गवर्नमेंट होती है, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट, वो अपना बजट Education के लिए डिसाइड करती हैं। देखिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये क्लियरली मेंशन है कि Education की जिम्मेदारी ना केवल स्टेट की है, ना केवल सेंटर की है, बल्कि ये कोलैबोरेटिव एफर्ट होगा, मतलब साझेदारी होगी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, यानी कि केंद्र और राज्य सरकार की, राइट। यहाँ पे कोई भी पैसे का वेस्टेज नहीं होना चाहिए, राइट। देखिए पहले कुछ सर्वेज हुई, उनमें ये भी देखा गया कि Education का जो पैसा है वो सरकारें क्या कर रही हैं, वो सरकारें अपनी रैली निकालने में या और किसी काम के लिए जो है यूज़ कर रही हैं। तो ये चीज़ ना हो, Education का पैसा है तो वो सिर्फ Education पे खर्चा हो, waste of time, waste of money, waste of efforts ना हो। तो उस चीज़ के लिए यहाँ पे हमें इम्पोर्टेंस है Education पॉलिसी की। देखिए आज के टाइम में जितने भी गवर्नमेंट स्कूल हों, प्राइवेट स्कूल हों, एनजीओ, माइनॉरिटी, कैसा भी स्कूल हो, तो उनको बताना पड़ता है, इवन वो अपनी वेबसाइट पे पर्टिकुलरली पोस्ट करते हैं कि उन्हें कितना पैसा मिला, किस चीज़ में उन्होंने कितना पैसा खर्च किया, राइट। कि कोई चीज़ लाइक कोई फंक्शन कंडक्ट कराया उसमें इतना लगा, प्रॉपरली उनको बिल जो है रजिस्टर में मेंटेन करने होते हैं। जब इंस्पेक्शन होते हैं टाइम टू टाइम कि भाई इतना ही खर्चा हुआ या नहीं हुआ, ठीक है, तो वो ये चीज़ देखते हैं। तो हर चीज़ जो है यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन होती है स्कूल के अंदर वो देखती हैं। तो यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन ऑफ कॉस्ट हो सके तो उसके लिए इम्पॉर्टेंट है Education पॉलिसी। कोई लोग आएंगे स्कूल में चेक करेंगे, जो अथॉरिटीज़ हैं, जो प्रिंसिपल्स हैं, मैनेजमेंट है, ये लोग वेस्ट ना करें उन चीज़ों को, पैसे को। तो ये सब सिस्टम बनाया किसने, ये सब सिस्टम बना Education पॉलिसी में। So that is why it is important. Next is maintaining compliance. देखिए यहाँ पे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, कुछ लॉज हैं जो हर स्कूल को फॉलो करने होंगे। इंडिया के अंदर हम बात करें तो देखिए जो Education पॉलिसी होती है उसमें जितने भी रूल्स गवर्न करने के लिए होते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, वो ऐसा नहीं है सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल फॉलो करते हैं, वो स्कूल इंडिया के अंदर हर एक स्कूल करेगा, ठीक है, वो रूल्स को फॉलो।
चाहे वो गवर्नमेंट हो, प्राइवेट हो, गवर्नमेंट एडेड हो, माइनॉरिटी हो, एनजीओ हो, कोई भी स्कूल हो, राइट। क्योंकि देखिए यहाँ पे एक रूल्स रेगुलेशंस का होना बहुत ज़रूरी है और उनको स्ट्रिक्टली फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, ताकि वही अगेन वही बात आ रही है कि ताकि एक समानता रहे Education में नेशन वाइड, राइट। देखिए एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पे आपको देना चाहूँगी। जनरली क्या देखा जा रहा था कि साउथ में, ईस्ट इंडिया में बेसिकली वो Education प्रमोट नहीं हो पा रही थी। मतलब बात करें तो हम लाइक एक अलग ही सिस्टम था, नॉर्थ इंडिया की बात करें तो एक अलग ही सिस्टम था, वेस्ट इंडिया की बात करें तो अलग ही सिस्टम था। तो यहाँ पे ज़रूरी थी कि अगर देखिए हिंदी सबको पढ़ानी है तो सभी जगह पे वो लागू हो। एटलीस्ट बच्चा फर्स्ट लैंग्वेज बच्चे की हिंदी ना हो तो सेकंड हो या थर्ड हो। एंशिएंट लैंग्वेज भी, हमारा कल्चर भी जो है सब बच्चे जाने, ऐसा ना हो कि साउथ का बच्चा बस साउथ के कल्चर जान रहा है, नॉर्थ का नॉर्थ का कल्चर जान रहा है। एक दो पूरे जो हमारे इतने सारे राज्य हैं, हमारे इतने सारे स्टेट्स हैं, देखिए इतनी डाइवर्स कंट्री हमारी है, तो ऐसा ना हो कि आने वाली जनरेशन वो चीज़ ना जान सके, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे बहुत ज़रूरी है स्ट्रिक्टली जो भी लाइक Education पॉलिसी में रूल्स रेगुलेशंस हैं वो सब स्ट्रिक्टली जो है यहाँ पे स्कूल्स फॉलो करें। लेट सपोज़ अगर कोई स्कूल करता नहीं है तो देखिए ऐसे में स्कूलों पे पेनल्टी लगाई जाती है भारी मात्रा में, प्राइवेट स्कूल्स पे और इवन गवर्नमेंट स्कूल्स के लिए भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। इसलिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पे Education पॉलिसी। अभी सोचिए Education पॉलिसी ना हो तो सब अपनी मनमानी करेंगे, कोई रूल्स रेगुलेशंस नहीं होंगे, फेलियर हो जाएगा Education के ओवरऑल पैटर्न का, राइट। आगे बढ़ते हैं, next is safety in the learning environment. बिल्कुल यहाँ पे देखिए सेफ्टी रहती है लर्निंग एनवायरनमेंट में। जो पॉलिसीज़ होती हैं नेशनल लेवल पे या कोई भी Education की पॉलिसी, तो वो ओवरऑल यहाँ पे जो है स्टैंडर्ड बनाए रखती है एक सेफ एनवायरनमेंट का, for the wellbeing of physically safety और mental safety of the students and as well as for the teachers, right. जैसे कि एक बहुत प्रमोटेड चीज़ आज के टाइम में स्कूल्स में है जो पहले नहीं थी, ठीक है, कि आप बच्चे को मार नहीं सकते हो, पनिश नहीं कर सकते हो फिजिकली या मेंटली। इट इज़ लाइक ये एक क्रिमिनल ऑफेंस होगा अगर कोई भी टीचर या कोई भी अदर स्टाफ मेंबर स्कूल में ऐसा करता है, right. Next is promote an active learning culture. एक एक्टिव लर्निंग कल्चर हम बच्चों में या स्टाफ जो है वो भी ऐसे या टीचर्स ऐसे पढ़ाएं तो ये चीज़ें हो पाए, राइट। तो मतलब ओवरऑल हम बात करें तो लर्निंग में बच्चों का इंटरेस्ट आए, राइट। सो उस चीज़ के लिए यहाँ पे एम्फसाइज किया जाता है Education पॉलिसी में।
Next is equality and diversity inclusion. वही चीज़ देखिए, ऐसा ना हो आप जिस राज्य में जिस एरिया में रह रहे हैं वहीं का ही कल्चर बच्चों को पता हो, वहीं का ही प्रमोट होता रहे। ज़रूरी है डाइवर्सिटी इंक्लूजन हो, यानी कि मैं अगर दिल्ली में रहकर भी पढ़ाई कर रही हूँ तो मैं साउथ का कल्चर पढ़ते पढ़ते पूरा जान जाऊँ, वेस्ट इंडिया का जान जाऊँ, सेंट्रल इंडिया का जान जाऊँ, and so on, right. Okay, coming to the next point. अब पॉइंट्स आर इनफ हो गए हैं, इतने पॉइंट्स काफ़ी हैं। And coming to the conclusion, तो गाइडलाइंस देखिए, बेसिकली लॉज जो हैं, गवर्निंग बॉडीज़ बेसिकली, या uh, क्या रूल्स एंड रेगुलेशन अबाइड करने हैं टीचर को, जो भी लर्निंग टीचिंग प्रोसेस में इंक्लूडेड हैं, स्कूल्स हैं, तो वो सब यहाँ पे फ्रेम आउट किया जाता है Education पॉलिसीज़ में। So that is why education policies बहुत इंपॉर्टेंट है और टाइम टू टाइम इनका रेगुलराइज होना भी इंपॉर्टेंट है according to the modern time. जैसे कि मैं बात करूँ तो इंडिया के अंदर हमें सिक्सटी एटी सिक्स के बाद, नाइनटीन एटी सिक्स के बाद 2020 में शिक्षा नीति देखने को मिली। हाँ, इसमें बीच बीच में देखिए इसका रिव्यू होता रहा। 1992 में बहुत अच्छा रिव्यू हुआ था इसका। देखिए उसके बाद लेकिन अगर अब तक देखें तो हाँ एक गैप रहा और बहुत ज़रूरत थी कि इसके बीच भी कोई Education पॉलिसी आए। हम उम्मीद करते हैं कि जो करिकुलम है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क जो अभी 2005 का चल रहा है, उसमें भी जल्द अपडेशन हो और कुछ नई तरकीबों और नए मॉडर्नाइजेशन वे के साथ जो है हमारा करिकुलम दोबारा से रिव्यू होके हमें मिले। सो, ये था आज का हमारा लेक्चर Educationalpolicy के बारे में। उम्मीद करती हूँ लेक्चर आपको समझ आया होगा और पसंद आया होगा। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल फ्रीली लिखें। Thank you.